21 जुन इस दिन को देश भर में अंतराष्टे योगा दिवस के तौर पे मनाया जाता है नवे अंतराष्टे योगा दिवस के अफसर पर भारते सीना के पाँचवी मदरास रेजिमेंट के जवानों ने दिल्ली पाबलिक स्कूल डिब्रुगर के विधारतियों के साथ मिलकर योग किया इस अफसर पर दिल्ली पाब्लिक स्कूल की चेर्में संजे जैन ने पाचवी मदरास रेजिमेंट के सीयो कर्नल आर्पी सिंग को असम्या परंपरा के अनूसर फूलाम गामचा पहना कर उन्हें स्मृति चिन प्रदान किया योगा भ्यास में पाचवी मदरास रेजिमेंट के जवानों के साथ एक हजार से भी अधिक विध्यारतियों ने हिस्सा लिया इस कारेकरम का शुभारम दीब जलाकर किया गया जिसके बाद विध्यारतियों ने सामोही गीत की प्रस्तुति की वही पाचवी मदरास रेजिमेंट के जवानों ने योगा मुदरासन की प्रस्तुति की इसके बाद योगया भ्यास किया गया कारेकरम के समापन पर पाँचवी मद्रस रजिमेंट के जवानों ने विश्वपरसिद दक्षिन भारत की यूद कला से परिपून कलरी पट्यों की प्रस्तु दिखी जिसको देख कर बच्चे काफी उतसाहित नजर आए वाइस कारेकरम के अंत में डिपीएस के चेर्में संजेज जैन ने कुछ इस प्रकार की जान का रिया दिखी इंटरनेशनल योगा दिवस है पुरा देश में मनी रहा है पर कि पुले विश्वों में ये आज मनाया जा रहा है आज डेली पर्बिक स्कूल में भी हम लोगों ने इंडियन आर्मी के सहयोग से खासकर फाइब मदरास रेजिमेंट के सहयोग से ये योगा दिवस का हम लोगों ने यहां मनाया आज इस अफसर पर फाइब मदरास के कमांडिंग ऑफिसर एजे चीफ गष्ट हमारे यहां उपस्तित थे इन फाइब मदरास के जवानों ने काफी अच्छे से योगा में काफी भागिदा योगदान दिया साथ में हमारे स्कूल के बच्चों के साथ और यह काफी प्रसर्शनी है कि आर्मी के जवानों ने इतने कम समय में आकर यहां पर योगा दिवस का हमारे साथ के त्योहार को मनाया है साथ का भी कोई योगा की कारिम के बाद बाद में इन्होंने कलारी पैट्टू जो करेला का मार्शल आर्ट सो है जिस जो योग पे ही योगी योगी है वो एक प्रगार का उसका काफी इचाए वह सो किया इन्होंने और मेरे ख्याल से यह डिब्रुगड में पहली बार किसी स्कूल या कहीं भी प्रतिस्था कहीं पर भी ये ओफिशली ये योग का ये कलारी पैट्टू का जो प्रोग्राम है वो उसका मंचन पहली बार यहां पर हुआ है और मैं इसके लिए कर्णल स्प्रेशली कर्णल कमांडिंग ऑफिसर आर्पी सिंग जी को धन्यवाद देता ह कि डेली पॉब्लिक स्कूल में उन्होंने ये आके हमें ये प्रोगाम देखे हमारा मान बढ़ाया इसके लिए फिर धन्यवाद